Himalaya Crysta Pro has superior protein whey. The healthy way to fitness.
नमस्कार, मैं हूं रामकिंकर सिंह अपने सहयोगी राजा कुमार के साथ और सीधे चौदह पंत मार्ग से आपसे जुड़ रहा हूं। खास बात यही है कि 24 जनवरी को जो सदन की दूसरी बैठक होनी है, दिल्ली नगर निगम के सदन की दूसरी बैठक, वो हंगामादार होने वाली है। और ये मैं इसलिए नहीं कह रहा क्योंकि मेरा मन किया और मैं कहूं कि हंगामा हो रहा है या मैं बस अपने मन से बोल दूं। इसका एक संकेत मिला। संकेत कैसे मिला? संकेत मिला दरअसल कार्यकारी अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा ने पत्रकारों से बातचीत करने में साफ तौर से कहा कि जो पार्षद हैं, पार्षद अंतरात्मा की आवाज पर वोट करेंगे और मेयर तो बीजेपी का ही बनेगा। अब उन्होंने ये कहा कि अंतरात्मा की आवाज पर ही वोट पड़ेगा, तो साफ तौर पर उनका इशारा ये है कि बीजेपी के कैंडिडेट की तरफ वोट पड़ेगा। अब इसके पीछे वह आधार क्या देते हैं? वो कहते हैं कि इसका दरअसल गुमान बहुत पहले खत्म हो गया था, यानी 6 जनवरी को जो पहली बैठक हुई थी उसी वक्त आम आदमी पार्टी का गुमान खत्म हो गया था, यानी बहुमत में होने के बाद भी उन्हें डर लग रहा था, लिहाजा हंगामा हुआ और उसके बाद से हमने देखा कि किस तरह से हंगामेदार सदन रहा। 22 से 25 लाख का जो नुकसान है वह दिल्ली नगर निगम को हो गया और उसके बाद से आपने देखा कि किस तरह से चीजें आगे की तरफ बढ़ीं और कई बार जाकर के अब 24 जनवरी की तारीख निश्चित की गई है जब सदन की दूसरी बैठक होगी। यानी बीजेपी अभी भी कोशिश में है कि मेयर उसका बने और यही वजह है कि अलग अलग मौकों पर बार बार इन नेताओं के जरिए कहा गया। वीरेंद्र सचदेवा ने कहा, तमाम दूसरे नेता भी कहते हैं। हालांकि बीजेपी के कई नेताओं का यह भी मानना है कि फिलहाल मेयर पद की रेस में चूंकि बहुमत के आंकड़े में हम नहीं हैं, इसलिए हमें उस रेस में जाना ही नहीं चाहिए। लेकिन मौके बेमौके मंच पर आकर अगर ये सब कुछ बीजेपी के नेता कह रहे हैं, वो भी कोई और नहीं बल्कि कार्यकारी अध्यक्ष कह रहे हैं, तो जब तक आग नहीं होती है तब तक धुआं नहीं उठता है। अब दूसरी बात ले लीजिए, पत्रकार ये सोच रहे हैं कि आखिर क्या होगा 24 जनवरी को, लेकिन इस बहस मुबाहिसे में हम नहीं जाते हैं। बीजेपी के एक दूसरे प्रवक्ता प्रवीण शंकर कपूर काफी वरिष्ठ हैं, उन्होंने साफ तौर पर यह कहा है कि पीठासीन अधिकारी सत्या शर्मा को सबसे पहले कानून पढ़ना चाहिए, यानी नगर निगम एक्ट के बारे में पढ़ना चाहिए और एक्ट के बारे में पढ़ करके उन्हें साफ तौर पर सिर्फ और सिर्फ निर्वाचित पार्षदों को और नॉमिनेटेड पार्षदों को ही सदन के अंदर दाखिल होने देना चाहिए, तब तक के लिए जब तक कि उनकी शपथ पूरी नहीं हो जाती है, और उसके बाद से किसी और को, चाहे वो एमपी हो चाहे वो एमएलए हो, उनको दाखिल किया जाना चाहिए। ऐसी उन्होंने मांग की है। तो साफ दिखाता है कि आग जल रही है, धुआं उठ रहा है और हो सकता है हंगामेदार सदन खेज हो। इसीलिए मैं कह रहा हूं आपसे कि 24 जनवरी को अगर सदन की दूसरी बैठक में ठीक ठाक से निपट जाए, कोई हंगामा न हो, तो वो भी बहुत खास बात होगी। और यही वजह है कि हर कोई मूव पर नजर रखे हुए है, यानी आम आदमी पार्टी बीजेपी के मूव पर नजर रखे हुए है, बीजेपी आम आदमी पार्टी के गेम प्लान पर नजर रखे हुए है। कहीं ऐसा तो नहीं कि राजनीति में 134 से ज्यादा सीटें लेकर के, 150 वोट लेकर के आम आदमी पार्टी सोच रही हो और खुश रहे कि मेयर उसका बनेगा और अंदर खाने बीजेपी गेम प्लान सेट कर दे। आपको याद होगा कि कांग्रेस के 9 जो पार्षद हैं, किस तरह से 2 पार्षद, खासकर मुस्लिम समुदाय के पार्षद, वह रातों रात कांग्रेस छोड़कर आम आदमी पार्टी में मिल जाते हैं और उसके बाद से उन्हें भी अंतरात्मा की आवाज सुनाई देती है और 24 घंटे नहीं बीतते हैं कि दोबारा से वो वापस आ जाते हैं कांग्रेस में। राहुल गांधी को बड़ा नेता बताते हैं। तो राजनीति में कभी कुछ भी हो सकता है, कुछ भी निश्चित नहीं होता। इसलिए मैं कह रहा हूं, जब तक सदन की बैठक नहीं हो जाती, बहुमत नहीं हो जाता, मेयर चुन नहीं लिया जाता, तब तक कोई भी आशंका, कोई भी संभावना बरकरार रहेगी। मेरे सहयोगी राजा के साथ दिल्ली तक के इस वीडियो में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, फिर हाजिर होंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक आप देखते रहिए दिल्ली तक।